Welcome students, it's me Deepak kumar और आज का जो वीडियो है वो क्लास ट्वेल्व का chemical kinetics का वीडियो है। इसमें हम लोग जो टॉपिक देखने वाले हैं वो ARRHENIUS THEORY एंड इससे रिलेटेड इक्वेशन है ना, Arrhenius equation. और ये पार्ट नंबर टेन है, तो इससे पहले पार्ट नाइन वीडियो बन चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को हम लोग Arrhenius theory, ठीक ना। ये Arrhenius theory होता क्या है, तो हम लोग बोलते क्या है, अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, ठीक है, according to this theory the formation of product, according to this theory, ये Arrhenius theory का हम लोग डिफिनेशन एक तरह समझ सकते हैं, स्टेटमेंट समझ सकते हैं। According to this theory the formation of product, the formation of product है ना, प्रोडक्ट रिगार्डिंग ये दिया गया था, the formation of product take place, the formation of product take place through an intermediate, है ना, the formation of product take place through an intermediate और activated complex. इसका मतलब क्या हुआ है ना, the formation of product take place through an intermediate और activated complex, है ना। ये आपका इसका एक स्टेटमेंट्स है Arrhenius के द्वारा दिया गया है कि किसी भी प्रोडक्ट का जो फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पे एग्जांपल हम लोग इसको समझते हैं कि प्रोडक्ट है ना, मान लीजिए कि रिएक्टेंट है, वो रिएक्टेंट क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है, ये डायरेक्टली बना रहा है। रिएक्टेंट एक केस में डायरेक्टली क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है, रिएक्टेंट से डायरेक्टली वो प्रोडक्ट बन रहा है। तो ये जो कंसेप्ट है ये बिल्कुल गलत है। Arrhenius का स्टेटमेंट क्या है कि रिएक्टेंट डायरेक्टली जो प्रोडक्ट बना रहा है, यहाँ पे रिएक्टेंट डायरेक्टली प्रोडक्ट यहाँ पे बना रहा है, ये गलत है ना, ये रॉन्ग है। इनका स्टेटमेंट क्या है कि कोई भी रिएक्टेंट है ना, रिएक्टेंट सबसे पहले क्या करता है, रिएक्टेंट ये बनाता है intermediate, ठीक है। रिएक्शंस क्या, रिएक्टेंट क्या बनाएगा, intermediate बनाता है, और वो intermediate फिर क्या बनाता है, प्रोडक्ट बनाता है। अब यहाँ पे ये चीज़ समझना है कि intermediate को ही हम लोग क्या बोलते हैं, activated complex बोलते हैं, और जो कि एक बहुत ही वेरी शॉर्ट पीरियड के लिए ये क्या होता है, एग्जिस्ट करता है। Activated complex जो होता है वो वेरी शॉर्ट पीरियड के लिए एग्जिस्ट करता है। ऑलमोस्ट हम लोग बोल सकते हैं कि वन नैनो सेकेंड के लिए, है ना, ten to the power minus nine second के लिए एग्जिस्ट करता है। तो इसको हम लोग ट्रांजिएंट भी या ट्रांजिशन स्टेट भी बोलते हैं, याद रखना इस चीज़ को। तो Arrhenius theory का ये स्टेटमेंट है कि कोई भी केमिकल रिएक्शंस में जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है तो वहाँ पे डायरेक्टली नहीं बन के क्या बनता है, वो एक intermediate स्टेट में बनता है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल से ये चीज़ और क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ एग्जाम्पल में देख लीजिए आप, reactions between, reactions between hydrogen and iodine. अगर हाइड्रोजन और आयोडीन ये दो मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइंड करेंगे, ठीक है, तो वो किस तरह से करेंगे, तो एक तो आप ये देख लीजिए डायरेक्ट रिएक्शंस पहले कि हाइड्रोजन गैस आयोडीन सॉलिड के साथ रिएक्ट करके क्या बना रहा है, एच आई बना रहा है, two H I, two moles of H I बनाएगा। ये आपका हो गया डायरेक्ट रिएक्शंस। तो ये चीज़ को उन्होंने क्या किया था, इसको उन्होंने नेगलेक्ट किया था, इस उनका स्टेटमेंट कुछ और था। उन्होंने क्या बोला कि जैसे हाइड्रोजन जो मॉलिक्यूल है एच एच के फॉर्म में है ना, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, उसी तरह से आयोडीन आयोडीन के बीच में भी एक सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो ये दोनों जब मिलेंगे तो सबसे पहले क्या बनेगा, पहले intermediate बनेगा, है ना। पहले intermediate हम लोग इस तरह से दिखाते हैं, ब्रोकन बॉन्ड है ना, या डैश बॉन्ड से दिखाएंगे हम लोग इसको। आयोडीन आयोडीन के बीच इस तरह से बॉन्ड का क्लीवेज हो रहा है और उधर बॉन्ड का ज्वाइनिंग भी हो रहा है एट ए टाइम। तो इस तरह के स्टेट को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको ट्रांजिशन स्टेट भी बोलते हैं, टी एस शॉर्ट फॉर्म लिख देते हैं, या फिर इसको activated complex बोल रहे हैं हम लोग। ये बनाएगा क्या आपको, तो यहाँ से ये दोनों का बॉन्ड ब्रेक करेगा और दो मोल्स है ना, two moles of H I का फॉर्मेशन हो जाएगा, two moles of H I का फॉर्मेशन हो गया ये इस तरह से। तो हम लोग देख रहे हैं कि कोई भी रिएक्टेंट यहाँ पे जैसे हाइड्रोजन और आयोडीन का जो डायरेक्ट रिएक्शन है वो एक्चुअली क्या होता है, तो activated complex के फॉर्मेशन के बाद product का फॉर्मेशन हो रहा है। It can be also understood, है ना, इसको हम लोग ग्राफ से भी समझ सकते हैं। It can all, it can be also understood through a graph, है ना, it can be also understood through a graph. अब यहाँ पे ग्राफ को हम लोग प्लॉट करेंगे, प्लॉटिंग किसके बीच करेंगे, प्लॉटिंग ग्राफ का जो प्लॉटिंग करेंगे हम लोग, प्लॉटिंग बिटवीन्स ग्राफ को भी यहाँ देख रहे हैं हम लोग, ग्राफ को किस तरह से समझते हैं, इस तरह से प्लॉटिंग बिटवीन। अब यहाँ पे रिएक्शन कोऑर्डिनेट के बीच में है ना, रिएक्शंस का कोऑर्डिनेट कहने का मतलब है कि रिएक्टेंट product जो हम लोग बात करते हैं, रिएक्शंस कोऑर्डिनेट कहने का मतलब आपको याद रखना है रिएक्टेंट product के साथ साथ intermediate भी वहाँ पे आ जाएगा। एंड दूसरा जो देखेंगे यहाँ potential energy, PE, potential energy, ये दोनों के बीच में एक्स एक्सिस में हम लोग ले लेंगे रिएक्शन कोऑर्डिनेट और वाई एक्सिस में ले लेंगे पोटेंशियल एनर्जी। तो यहाँ से ग्राफ से भी इस चीज़ को हम लोग समझ सकते हैं और ग्राफ से और एक चीज़ हम लोग यहाँ समझेंगे एक्टिवेशन एनर्जी को। तो आप ग्राफ को बहुत ध्यान से देखना है, ठीक ना, और समझने की कोशिश करना है। यहाँ पे बहुत सारा कंसेप्ट, बहुत सारा डेफिनेशन आपको मिलने वाला है। तो ये आपको हो गया, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बनकर तैयार हो गया। आपको एक्स एक्सिस में क्या लेना है, रिएक्शंस का कोऑर्डिनेट। रिएक्शंस का कोऑर्डिनेट का मतलब बताया गया क्या होता है, reactant product as well as उसके साथ intermediate भी रहेगा। हम लोग यहाँ पे देखेंगे उस चीज़ को, रिएक्टेंट product और intermediate. एच आई वाला ही एग्जांपल यहाँ लेके चलेंगे हम लोग। तो ये रिएक्शंस का कोऑर्डिनेट हो गया, ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया, पोटेंशियल एनर्जी ऊपर जाने से इंक्रीज कर रहा है, इधर रिएक्शंस का कोऑर्डिनेट मतलब रिएक्टेंट से product बनेगा। तो आपको ये इस तरह से बनाना है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं क्या, ये मान लीजिए कि एक रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट का पोटेंशियल एनर्जी यहाँ से स्टार्ट हुआ और ये एक कर्व लेकर के मान लीजिए बनाया क्या आपका, ये बना दिया आपको क्या, ये बनाया आपका product का फॉर्मेशन। तो ये यहाँ पे यहाँ से लिख सकते हैं आप रिएक्टेंट में क्या है, H two plus I two example ले रहे हैं हम लोग, है ना, जो ऊपर एग्जाम्पल लिया गया है, ये रिएक्टेंट हो गया, और two H I, two moles of H I क्या हो गया आपका, ये product हो गया। तो H two plus I two का ये एनर्जी बैरियर, मतलब यहाँ पे हम लोग समझते हैं क्या, जैसे ये जो ऊपर वाला एक कर्व है ना, ये कर्व है, ये एक्चुअली क्या है, ये intermediate स्टेट है।
intermediate state है जिसको हम लोग और बहुत अच्छे ढंग से समझेंगे कॉलिजन थ्योरी में। और एक चीज़ हम लोग पढ़ना है इसके बाद का जो लास्ट टॉपिक इस चैप्टर को बचेगा, इसको हम लोग बोल रहे हैं ई ए, एक्टिवेशन एनर्जी बोल रहे हैं इसको। ई ए का मतलब समझना है क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी। एक्टिवेशन एनर्जी होता क्या है, इस चीज़ को भी हम लोग यहाँ डिफाइन कर लेंगे। एक्टिवेशन एनर्जी किसको बोलते हैं हम लोग, तो एनर्जी रिक्वायर्ड है ना, energy required to formation of activated complex, माने activated complex को बनाने के लिए जो भी एनर्जी का रिक्वायरमेंट होता है, मतलब रिएक्टेंट से intermediate तक बनाने के लिए जो भी आपको एनर्जी का रिक्वायरमेंट होगा उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, एक्टिवेशन एनर्जी, और उसी का सिंबल क्या होता है, ई ए होता है। ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। यहाँ पे हाइड्रोजन आयोडाइड का एनर्जी मिलेगा, ये एक्टिवेशन एनर्जी मिलेगा और वो intermediate का फॉर्मेशन कर देगा, तो इसको हम लोग बोल रहे हैं क्या। और यहाँ पे जैसे कि ये intermediate का बनने का वो एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी यहाँ दिखा रहा है, तो इसको और एक नाम से जानते हैं, यहाँ थ्रेशोल्ड एनर्जी के नाम से जानते हैं हम लोग, थ्रेशोल्ड एनर्जी। थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होता है, थ्रेशोल्ड एनर्जी देख रहे हैं हम लोग का एक पार्टिकुलर पॉइंट पे है, है ना, जहाँ पे activated complexes या intermediate रहता है। तो एक्चुअली इसको हम लोग डिफाइन इस तरह से कर सकते हैं कि एनर्जी फॉर कोलाइडिंग मॉलिक्यूल्स है ना, energy for colliding molecule, colliding molecule करने का मतलब रिएक्टेंट का मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन और आयोडीन का molecules. Energy for colliding molecule for the effective collision या undergoes to effective collision. Effective collision जब तक नहीं होता है तब तक हम लोग बोलते क्या हैं कि product का फॉर्मेशन नहीं होगा। ये इस चीज़ को याद रखना है आपको, इस चीज़ को और ज़्यादा क्लियर होगा कॉलिजन थ्योरी जब हम लोग आगे इसके पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी ये सब सारा चीज़ आने वाला है। तो energy for colliding molecules undergoes to effective collision, यहाँ पे हाइड्रोजन आयोडीन है ना, ये activated complex बनाया है, यहाँ पे ये कोलाइडिंग मॉलिक्यूल हो गया, थ्रेशोल्ड एनर्जी लेगा, activated complex का फॉर्मेशन करेगा और फाइनली क्या होगा, product बनेगा। ये हुआ एक्टिवेशन एनर्जी। तो इस तरह से आप देख रहे हैं क्या यहाँ से सारा पार्ट आपको क्लियर हो रहा है कि Arrhenius का थ्योरी क्या बोला कि एक में बीच में intermediate बनेगा, फिर फाइनली क्या बनेगा, product का फॉर्मेशन होगा। तो ये रिएक्शंस कोऑर्डिनेट हो गया, पोटेंशियल एनर्जी उधर दिख रहा है। तो इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि Arrhenius का थ्योरी क्या है। तो अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी हम लोग क्या बोल सकते हैं, Arrhenius का थ्योरी यहाँ से देख सकते हैं आप, according to this theory the formation of product take place through an intermediate और activated complex. मतलब रिएक्टेंट से फाइनली क्या होगा, product का फॉर्मेशन नहीं होना है, बल्कि रिएक्टेंट क्या करेगा, intermediate फॉर्मेशन करेगा, फिर product का बनेगा। चलिए इसके बाद हम लोग रिलेटेड बात करेंगे Arrhenius equation में, है ना। तो ये आप जो देख रहे थे ये Arrhenius theory था, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी जिसमें बताया गया था रिएक्टेंट जो होता है वो क्या बनता है, सबसे पहले intermediate बनाएगा और फिर product बनाएगा। Arrhenius equation क्या होता है, तो Arrhenius equation को हम लोग यहाँ देखने जा रहे हैं। Arrhenius equation, Arrhenius equation जो होता है ये क्या चीज़ बताता है, तो हम लोग बोलते हैं उस तरह का equation या the equation, इसको डिफाइन सबसे पहले कर लीजिए, इसका स्टेटमेंट समझ लेते हैं हम लोग। Arrhenius equation, the equation which gives a, the equation which gives a which gives a relationship, यहाँ समझना है, the equation which gives a relationship between, किस किस चीज़ के बीच में, रेट ऑफ रिएक्शंस है ना, रेट ऑफ रिएक्शंस को यहाँ जो देखेंगे in terms of rate constant है ना, the equation which gives a relationship between rate of reactions in terms of rate constant, in terms of rate constant, जिसको हम लोग के से डिनोट करते हैं, के विथ temperature. तो the equation which gives a relationship between rate of reactions in terms of rate constant with temperature is known as Arrhenius equation. जैसे कि हम लोग क्या जानते हैं, थोड़ा सा हम लोग का स्टेटमेंट या बहुत सारा केमिकल रिएक्शन जानते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शंस जो होता है वो रेट ऑफ रिएक्शंस जो होता है that is directly proportional to temperature होता है। ये हम लोग का एक जनरल फेनोमेनन है, या जनरली हम लोग बोलते हैं कि कोई भी केमिकल रिएक्शंस का रेट जो होता है वो temperature बढ़ने से क्या होता है, रेट ऑफ रिएक्शंस बढ़ता है, ये याद रखना है। Arrhenius का थ्योरी क्या बोलता है, रेट ऑफ रिएक्शंस तो यहाँ समझ में आ रहा है कि temperature बढ़ने से बढ़ेगा। Arrhenius का थ्योरी क्या बताएगा, तो Arrhenius का थ्योरी बताता है कि rate constant जो कि रेट ऑफ रिएक्शंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, rate constant को यहाँ दिखाया गया है इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, यहाँ पे मैथमेटिकली एक्सप्रेस किया गया है इसको E to the power minus E A by R T, ये एक्सपेरिमेंटली निकाला गया है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, rate constant को के लिख रहे हैं, K is directly proportional to E to the power minus E A by R T. यहाँ पे समझना है जब प्रोपोर्शनली कांस्टेंट को हटाएंगे तो यहाँ पे एक नया कांस्टेंट आएगा जिसको हम लोग ए से डिनोट कर रहे हैं, ए फॉर Arrhenius है ना, ए इंटू या ए डॉट ई हम लोग बोल सकते हैं, बीच में इंटू है वहाँ पे E to the power minus E A by R T. सबसे पहले सारे टर्म को हम लोग समझ सकते हैं, वेयर लिख लेना है, वेयर के क्या है, तो के सबको पता है क्या होता है, K is the rate constant, K is the rate constant, और ई टू द पावर जो होता है यहाँ पे ई टू द पावर एक पूरा टर्म यहाँ ले लेंगे हम लोग, E to the power minus E A by R T है ना। ये क्या है, तो ये हम लोग बोलते हैं क्या, फ्रैक्शंस ऑफ मॉलिक्यूल्स है ना, फ्रैक्शंस ऑफ मॉलिक्यूल मतलब सारे, मतलब जो केमिकल रिएक्शंस होता है उसमें कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं जिनके पास एक्टिवेशन एनर्जी या तो उसके इक्वल होता है या तो उससे ज़्यादा होता है, तो वही मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, कोलाइड करते हैं और product का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पे जो E to the power minus E A by R T है उसी चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है हम लोग, fractions of molecule having either equal to और ग्रेटर देन एक्टिवेशन एनर्जी, ठीक है। कोई भी गैसेस रिएक्शंस में याद रखना है सारे मॉलिक्यूल के पास सेम टाइप का एनर्जी नहीं होता है, किसी के पास ज़्यादा होता है किसी के पास कम होता है। ये क्या बोलेंगे हम लोग, एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं। ये को क्या बोलेंगे, एक्टिवेशन एनर्जी। आर क्या है, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। और टी क्या है, T is the absolute temperature, T is the absolute temperature है। और आप ए, यहाँ पे जो ए दिख रहा है ये ए है ना, प्रोपोर्शनली कांस्टेंट जिसको बोल रहे हैं हम लोग, ए क्या है, तो ए को बोलते हैं Arrhenius, Arrhenius फैक्टर, या फिर इसी को हम लोग और एक नाम से बोलते हैं क्या, फ्रीक्वेंसी फैक्टर, ठीक है, Arrhenius फैक्टर, फ्रीक्वेंसी फैक्टर, या फिर इसी का और एक नाम है, हम लोग क्या बोलते हैं इसको, प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर। तीन नाम होते हैं ये कांस्टेंट का, ठीक है, Arrhenius फैक्टर, फ्रीक्वेंसी फैक्टर और प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर्स, तीन नाम से जानते हैं हम लोग।
तो यहाँ पे हम लोग ये देख रहे थे कि किस तरह रिएक्शंस का रेट जो होता है वो temperature पे डिपेंडेंट होता है। तो इसी चीज़ को हम लोग और अच्छे ढंग से समझेंगे। यहाँ पे के इक्वल टू हम लोग देखे हैं temperature के रिलेशनशिप पे बात करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो और अच्छे ढंग से एग्जाम्पल से हम लोग बात करेंगे कि the temperature dependence है ना, the temperature dependence मतलब temperature पे डिपेंड करता है किस तरह से किसी केमिकल रिएक्शंस का rate constant है ना, या rate of reactions, the temperature dependence of rate of chemical reactions, the temperature dependence of rate of chemical reactions can be, chemical reactions can be understood, can be understood by, या can be understand भी लिख सकते हैं हम लोग, can be understood by decomposition of, यहाँ पे एग्जांपल जो लेने वाले हैं हम लोग decomposition of N two O five का लेने वाले हैं, decomposition of N two O five, इससे बहुत और ज़्यादा क्लियर हो जाता है किसी भी केमिकल रिएक्शंस का। जो यहाँ ARRHENIUS equation देख रहे हैं हम लोग, देख क्या रहे हैं ARRHENIUS equation जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Decomposition of N two O five इधर यहाँ पे स्पीसीज कौन सा है तो आपका एन टू ओ फाइव है। दूसरा जो लाइन हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे, इसमें temperature देखेंगे, temperature क्या रखने पे कितना होता है, इसका किस तरह से rate of reaction increase या डिक्रीज करता है। तीसरा जो देखेंगे यहाँ पे हाफ लाइफ पीरियड बात करेंगे हम लोग इस रिएक्शंस के लिए। तो एन टू ओ फाइव का यहाँ पे हम लोग देखेंगे temperature हाफ लाइफ पीरियड, तो decomposition of N two five है यहाँ पे स्पीसीज। तो एन टू ओ फाइव को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, एन टू ओ फाइव हो गया ये, आपको यहाँ पे एरो दे देना है, ये हीट करेंगे हम लोग तो ये डिकम्पोज करेगा, डिकम्पोज करके क्या बनाएगा, तो डिकम्पोज करके N O two, two moles of N O two और half moles of O two बनाता है, ठीक है। तो ये रिएक्शंस में हम लोग देखें क्या है कि temperature जो इसका है ना, temperature अगर मान लीजिए हम लोग क्या करते हैं और हाफ लाइफ में क्या करते हैं, ये temperature ये टी हाफ से हाफ लाइफ पीरियड का जो हम लोग दिखाते हैं, हाफ लाइफ पीरियड को टी हाफ से दिखाते हैं। और ये क्या है, हम लोग बोलते हैं क्या है कि जब जिस टाइम ड्यूरेशन पे इनिशियल कंसंट्रेशन का क्या हो जाए वो हाफ हो जाता है, उसी पीरियड को हम लोग क्या बोलते हैं, हाफ लाइफ पीरियड बोलते हैं। किसी भी रिएक्टेंट का जब इनिशियल कंसंट्रेशन, temperature अगर जीरो डिग्री सेल्सियस रखते हैं इस रिएक्शंस के लिए, है ना, एन टू फाइव का डिकम्पोजिशन के लिए, तो इसका हाफ लाइफ पीरियड जो निकल के आता है वो कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे ये होता है टेन डेज इसको लगते हैं इस रिएक्शंस को डिकम्पोज करने में। याद रखना है, जब temperature जीरो डिग्री सेल्सियस तो टेन डेज लग रहे हैं आपको। जीरो डिग्री सेल्सियस से हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा temperature यहाँ पे बढ़ाएंगे, जीरो डिग्री सेल्सियस से temperature बढ़ा रहे हैं हम लोग, तो जीरो डिग्री सेल्सियस से मान लीजिए temperature कितना बढ़ा रहे हैं हम लोग, तो इसको ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस में बढ़ा रहे हैं, ठीक ना। मान लीजिए ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस जब बढ़ाए हम लोग, तो इसका जो हाफ लाइफ पीरियड देखने को आया कि डिकम्पोजिशन एन टू फाइव का जो हाफ लाइफ पीरियड है वो रिड्यूस होके कितना हो गया, तो जैसे ही हम लोग temperature बढ़ाएं इसका रिएक्शंस का रेट बढ़ गया और ये फाइव आवर्स में कंप्लीट हो गया। बहुत इमेजिन है। इसके बाद जैसे फिर इसके हम लोग temperature को जस्ट डबल किए, मतलब ट्वेंटी फाइव से क्या किए और हम लोग temperature को बढ़ाएं, इसको डबल किए, ये फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पर कर रहे हैं हम लोग। तो फिफ्टी डिग्री सेल्सियस पे जब किए इसका temperature तो क्या हो गया, तो इसका हाफ लाइफ पीरियड आपको देखने को मिलेगा, आपको विश्वास नहीं होगा, ये ट्वेल्व मिनट्स में कंप्लीट हो गया। तो किसी भी केमिकल रिएक्शंस का रेट किस तरह से इफेक्ट होता है ये हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे।
Temperature dependence of rate of chemical reactions, है ना, को हम लोग आसानी से अंडरस्टूड कर सकते हैं by decomposition of N two five. देख रहे हैं यहाँ पे कितना आसानी से ये चीज़ क्लियर हो रहा है। तो चलिए हम लोग आगे बात करते हैं इसके बाद derivation of activation energy at two different temperature. जैसे आपको याद होगा कि क्या हम लोग लिखे थे ARRHENIUS equation का relationship, rate constant equal to क्या लिखे थे, E to the power A into E to the power minus E by R T. तो डिरिवेशन कैसे करेंगे इस चीज़ को यहाँ पे इस में देखने वाले हम लोग। तो derivation of Arrhenius equation at two different temperature, दो डिफरेंट temperature पर अगर आपको ARRHENIUS equation से निकालना है तो कैसे निकालेंगे हम लोग। तो हम लोग क्या जानते हैं, वी हैव, हम लोग के पास क्या है, वी हैव, हम लोग जानते हैं इसका रिलेशनशिप क्या होता है। तो के इक्वल टू हम लोग बोलते हैं A to the power A into E to the power minus E A by R T. ये हम लोग जानते हैं, ये हम लोग एक्सप्रेस किए हुए थे ARRHENIUS equation का रिलेशनशिप में। तो अगर हम लोग क्या करते हैं, नेचुरल लॉग लेते हैं, टेकिंग नेचुरल लॉग है ना, जिसके बेस में क्या होगा, ई होगा। Taking natural log L N जिसको बोलते हैं हम लोग, ऑन बोथ साइड। अगर हम लोग क्या करते हैं, लॉग ले लेते हैं, वो भी नेचुरल लॉग लेते हैं हम लोग, एल एन ले रहे हैं, एल एन के फॉर्म में। तो एल एन के इक्वल टू हम लोग क्या लिख सकते हैं, एल एन ए, है ना। बीच में यहाँ पे क्या है, बीच में याद रखना है डॉट यानी इन टू का साइन है, तो यहाँ प्लस हो जाएगा L N E to the power minus E A by R T हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे और एक चीज़ इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, और करके हम लोग लिख सकते हैं L N K equal to, और कर लीजिए पहले, एल एन के इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं एल एन ए, है ना। और पावर का टर्म कहाँ जाता है, पावर का टर्म आपको आ जाएगा कहाँ पे, आगे आ जाएगा। तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, अभी माइनस हम लोग कर लेंगे, ये बाय आर टी लिख लीजिए आप इस तरह से, और फिर एल एन ई लिख लीजिए। एल एन ई का वैल्यू कितना होता है, एल एन ई का वैल्यू होता है, हमेशा याद रखना है, एल एन ई का जो वैल्यू होता है, एल एन के इक्वल टू क्या करेंगे, L N A plus minus plus minus क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो माइनस याद रखना है E A by R T, है ना, E A by R T. और एल एन ई का वैल्यू कितना होता है, एल एन ई का वैल्यू होता है कितना, वन होता है, याद रखना इस चीज़ को। यहाँ लिख लीजिए आप एल एन ई जो नेचुरल लॉग होता है उसका वैल्यू अगर हम लोग एक्सपोनेंट के टर्म बात करें तो उसका वैल्यू वन होता है। तो इस तरह से एल एन के बराबर इतना आ गया L N A minus E A by R T, इसको याद रखना है आपको। अगर इसको हम लोग कन्वर्ट करते हैं ना, converting natural log to mathematical log, converting natural log to mathematical log, है ना, लॉग है ये, टिकल टिकल दिस हो गया, लॉग है, लॉग टू मैथमेटिकल लॉग, है ना, जिसके बेस में क्या होगा टेन, मैथमेटिकल लॉग जिसके बेस में हम लोग बात क्या कर रहे हैं, बेस में लेना है टेन, और इसके पहले क्या था, बेस में था ई। तो चलिए बात करते हैं हम लोग यहाँ पे इसका बेस में जैसे कन्वर्ट करेंगे तो कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, two point three zero three से मल्टीप्लाई करते हैं, याद होगा आपको two point three zero three log के एक, फिर यहाँ पे भी वही हो जाएगा two point three zero three log A माइनस इसको तो वही रह जाएगा ई ए बाय आर टी लिख देंगे हम लोग, ई ए बाय आर टी। आपको याद रखना है नेचुरल लॉग से मैथमेटिकल लॉग में जब कन्वर्ट करते हैं जिसका बेस में टेन तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं। अब दोनों जगह पर टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री दिख रहा है तो क्या करेंगे हम लोग, इसको कॉमन लेके कैंसिल करने का काम करेंगे। तो और करके लिख सकते हैं और two point three zero three log K equal to two point three zero three को मान लीजिए हम लोग क्या करेंगे, कॉमन लेंगे तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री यहाँ से तो कॉमन निकल गया, लॉग ए हो जाएगा माइनस ई ए बाय और यहाँ पे आपको आ जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, है ना, two point three zero three R T. अब यहाँ से आप जो है ये दोनों को कैंसिल करिएगा तो आप फिर से आप ऊपर वाला चीज़ फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं two point three zero three, two point three zero three cancel हो गया, तो और करके लिखेंगे हम लोग log K equal to log A minus log A minus E A by two point three zero three R T, ठीक है, इस तरह से निकल के आ गया। अगर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये आपका रिक्वायर्ड इक्वेशन हो गया, ये इस चीज़ को याद रखना है आपको, ये मैथमेटिकल फॉर्म को याद रखना है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इसी रिएक्शंस को और हम लोग थोड़ा सा अरेंज करके लिखते हैं, लॉग के इक्वल टू अगर हम लोग यहाँ पे minus E A by two point three zero three है ना आर और वन बाई टी लिख देते हैं इसको, अब प्लस लॉग ए कर सकते हैं। इस तरह का लिखने का मतलब यहाँ पे लॉग के होगा, सॉरी गलती से लॉग के लिखा है, लॉग ए होगा, एम एक्स प्लस यहाँ पे आ जाएगा सी, ठीक है, एम एक्स प्लस सी। तो ये वाई इक्वल टू अगर वाई एक्सिस में ये लिखेंगे एम एक्स प्लस सी, आपको पता है किसका इक्वेशन है, this is the equation for straight line, this is the equation for straight line. Straight line का इक्वेशन आपको पता होगा, y equal to M X plus C होता है। वाई हम लोग यहाँ पे एक्स एक्सिस पे वाई एक्सिस पे लेते हैं, तो एम क्या है यहाँ पे स्लोप है। तो इसको आप इस तरह से ग्राफ से भी दिखा सकते हैं। ये जो ARRHENIUS equation का हम लोग बात कर रहे हैं, इसको ग्राफ से हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वाई एक्सिस में क्या ले रहे हैं, वाई एक्सिस में हम लोग ले रहे हैं लॉग के, तो लॉग के आप इस तरह से ले लीजिए। और एक्स एक्सिस में क्या ले रहे हैं हम लोग, तो वन बाई टी ले रहे हैं। इसको थोड़ा सा है ना, इसको थोड़ा और बढ़ा देंगे हम लोग। और अब क्या करना है, इसके बाद हम लोग का यहाँ पे ये E A by two point three zero three ये नेगेटिव है, तो पहले नेगेटिव स्लोप बना लीजिए आप। और यहाँ पे स्लोप का वैल्यू हम लोग लिख सकते हैं, स्लोप का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो minus E A by two point three zero three. ये कंपटीशन में आता है, इसको याद रखना है। स्लोप का वैल्यू पूछा जाता है किसी किसी रिएक्शंस में, किसी किसी क्वेश्चंस में, आपका NEET JEE का क्वेश्चन आता है। सी यहाँ पे क्या इंटरसेप्ट है, तो इंटरसेप्ट का वैल्यू आप लिख सकते हैं लॉग के जो है यहाँ पे इंटरसेप्ट है, लॉग के क्या है इंटरसेप्ट। तो इस तरह से देख सकते हैं आप, है ना। तो ये आपका ग्राफ बन गया है ना, फ्लोटिंग है ना, ये स्ट्रेट लाइन इक्वेशन हो गया विथ नेगेटिव स्लोप, स्लोप का वैल्यू कितना minus A by two point three zero three R T. चलिए अब इसके बाद क्या करते हैं हम लोग, अगर डेरिवेशंस को आगे बढ़ाते हैं एट टू टी प्रेजेंट temperature पे, तो ये हो गया। आप क्या कर सकते हैं, लॉग के इक्वल टू लिखा हुआ है वहाँ पे, तो let K one and K two है ना, let K one and K two be the two rate constant, be the two rate constant At temperature T one and T two, दो temperature पे यहाँ बात करें हम लोग, के वन के टू जो है दो rate constant है, इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। सो अगर अब लिखना है लॉग के के जगह पे अगर मान लीजिए हम लोग के वन रख रहे हैं, ठीक है, तो log K one equal to क्या हो जाएगा, के वन जो है वो rate constant T one temperature पे है, तो minus E A by two point three zero three, ठीक है, R one by T one plus plus log A, है ना। लॉग ए को भी कैंसिल करना ज़रूरी होता है क्योंकि वो एक कांस्टेंट टर्म होता है, उसको नेगलेक्ट करने के लिए भी ये इक्वेशन को हम लोग इस तरह से दो temperature पर लेते हैं और उससे वैल्यू निकल जाएगा। उसी तरह similarly log K two equal to क्या करते हैं, minus E A by two point three zero three, K two है तो आर यहाँ temperature क्या हो जाएगा, R one by T two हो जाएगा, temperature टी टू पे कांस्टेंट क्या था के टू, तो लॉग ए हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या ना इक्वेशन वन और टू हम लोग मान लिए, इसके बाद करना क्या है कि सब्सट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे पहले आप लिख लीजिए since A is a constant, A क्या है कांस्टेंट कर रहे हैं, तो लॉग ए को पार्ट वाला हम लोग कैंसिल कर देंगे। Since A is a constant, कौन सा कांस्टेंट, Arrhenius कांस्टेंट है जिसका डिफरेंट नाम से हम लोग जान रहे थे। So we have cancelled it, है ना, here, so we have cancel it here. So equation two को हम लोग बोल सकते हैं, so equation two, so equation two minus equation two minus equation one, तो यहाँ से आपका निकल के आ जाएगा क्या, लॉग यहाँ से निकल के आ जाएगा log K two minus log, है ना, पहला को log K two minus log K two minus log K one equal to क्या हो जाएगा, तो इसको आप सॉल्व करके देख सकते हैं। पहला टू कर रहे हैं तो minus E A by two point three zero three R, ठीक है, वन बाई टी टू हो जाएगा, one by T two plus log A, पूरा इक्वेशन टू को लिख लेना बढ़िया से, लॉग ए माइनस कर देंगे ना, माइनस कर रहे हैं हम लोग इक्वेशन वन को उसके साथ, तो माइनस हो जाएगा। इक्वेशन वन को आप ब्रैकेट में ले लीजिए, minus E A by two point three zero three, है ना, two point three zero three R one by क्या हो जाएगा टी वन, है ना, और प्लस क्या हो जाएगा लॉग ए। चलिए log K two minus K one, तो इसको और करके हम लोग लिख सकते हैं log K two minus K one को क्या लिख सकते हैं हम लोग, तो एक फार्मूला होता है लॉग एम, है ना, log M minus log N का क्या फार्मूला होता है सबको जानता है इस चीज़ को, लॉग एम बाई एन। तो ये आपको फार्मूला को याद रखना है, यहाँ पे यूज करेंगे उसका हम लोग, log K two minus log K one बराबर तो क्या लिखेंगे log K two by K one, तो log K two by K one equal to क्या लिखेंगे हम लोग, तो माइनस, ठीक है, सारा टर्म शुरू वाला तो उसी तरह रहेगा, minus E A by two point three zero three R one by, है ना, one by T two plus log A minus minus क्या हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा आपका प्लस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus E A by two point three zero three R one by T one, और ये माइनस और ये प्लस क्या हो जाएगा, minus plus minus log A ठीक है। तो यहाँ पे प्लस लॉग ए है, यहाँ पे माइनस लॉग ए है, दोनों कैंसिल हो गया, बचा क्या यहाँ पे, तो log K two by K one equal to हम लिख सकते हैं log K two by K one equal to, equal to क्या लिख देंगे, पहले एक बार लिख लीजिए minus E A by two point three zero three R है ना, one by T two my plus में है E A by two point three zero three, two point three zero three R one by T one, ठीक है। अब यहाँ माइनस प्लस है, ये इसको ऐसे हम लोग कर सकते हैं, प्लस वालों को पहले ले आते हैं हम लोग, इस तरह से भी कर सकते हैं। और log K two by K one तो इधर वाला पहले टर्म लिख लीजिए, log K two by K one equal to हम लोग क्या कर सकते हैं, तो पॉजिटिव वाला टर्म पहले ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो E A by two point three zero three R ये दोनों पार्ट में मिल रहा है, तो इसको कॉमन ले लीजिए आप। चलिए E A by two point three zero three R को कॉमन ले ले रहे हैं हम लोग, पॉजिटिव वाला पहले ले ले रहे हैं हम लोग, तो वन बाई टी वन हो जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव वाला ले रहे हैं, ठीक है। तो वन बाई टी वन और माइनस क्या हो जाएगा, नेगेटिव वाला आपका बाद में आ जाएगा वन बाई टी टू। अब इसको क्या करना है, सिंप्लीफाई कर देना है। और ये एक आपका इंपॉर्टेंट इक्वेशन निकल के आ गया ARRHENIUS equation का। ARRHENIUS equation एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, chemical kinetics का, तो आप जरूर इस चीज़ को कर लेंगे। और इसका ये फाइनल डेरिवेशंस वाला पार्ट जरूर याद रखना है। Two point three zero three R है ना, टी वन टी टू का एलसीएम ले लेंगे तो टी वन टी टू ही हो जाएगा, टी वन टी टू। अब यहाँ से तो क्या हो जाएगा, T two minus T one हम लोग लिख सकते हैं, T two minus T one. तो ये इस तरह से आपको आ गया फाइनल डेरिवेशन। तो ये आप फाइनल डेरिवेशंस को ज़रूर याद रखना है। इस चैप्टर का आपको सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट में से एक है ये ARRHENIUS equation का डेरिवेशन है टू डिफरेंट temperature. बहुत सारे न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस इससे आते हैं, तो ये वाला पार्ट आपको लास्ट वाला ये इक्वेशन जरूर याद रखना है। तो this is the required equation, this is the required equation at two different temperature for rate constant. तो ये आपका rate constant का दो डिफरेंट temperature पे निकल के आ गया। This is the required equation at two different temperature for rate constant, temperature for rate constant. तो ये वीडियो था ARRHENIUS theory और ARRHENIUS equation पे। ARRHENIUS equation बहुत इंपॉर्टेंट है, ARRHENIUS theory भी इंपॉर्टेंट है, तो आप दोनों टॉपिक को बहुत ध्यान से देखे होंगे। चलिए, thanks for watching and subscribe the channel. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे, ठीक है। Thank you, have a nice day, thank you very much.